नमस्कार, द एचडी न्यूज देख रहे हैं आप और आपके साथ मैं हूं देवाशीष कुमार। प्रधानमंत्री मोदी ने आज तमाम राज्यों के मुख्यमंत्री से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग कर बहुत सारी बातें कही हैं, जिसमें अब बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार भी शामिल थे। उन्होंने खास करके खगड़िया की महिला से भी बातचीत की है और ग्राम सेवकों और आशा कार्यकर्ताओं की भी जमकर तारीफ की है। इसी तमाम मुद्दे और बिहार की खास करके राजनीतिक मुद्दों पर बातचीत करने के लिए इस वक्त हमारे साथ भारतीय जनता पार्टी के औरंगाबाद से MLC Rajan Singh हमारे साथ मौजूद हैं। उनसे इस विषय पर चर्चा करेंगे और ये जानने की कोशिश कर भी करेंगे कि इस साल बिहार में चुनाव है, कैसे और इनकी पार्टी और किस तरह से तैयार है। राजन जी, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज जो है वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग कर नीतीश कुमार से बात की, तमाम राज्यों के मुख्यमंत्री भी इस वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में मौजूद थे। खगड़िया की महिला की भी उन्होंने तारीफ की है। सबसे पहले इस आ, के बारे में क्या कहेंगे? आप लोग भी बार बार कह रहे थे कि जिस तरह से क्वारंटाइन सेंटर में जो व्यवस्थाओं को लेकर के विपक्ष सवाल उठा रहा था उसको प्रधानमंत्री मोदी ने भी खारिज किया है और तमाम राज्यों के मुख्यमंत्रियों को कहा है कि वहां हुनर निकल करके बाहर आया है। इस पर क्या कहें?
देखिए, हमारी पार्टी भारतीय जनता पार्टी विकास, सबका साथ सबका विकास के हम लोग पैटर्न पर चलने वाले लोग हैं और हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी का एक एक चीज़ सपना है उनका कि हम गरीबों तक डायरेक्ट पहुंचने का काम कर रहे हैं। उसी क्रम में एक गरीब महिलाएं से भी और सभी महिलाओं से चाहते हैं कि हम बात करें। और अब सोचिए गरीब कल्याण, अब हमारे यहाँ लगभग प्रवासी पचास लाख प्रवासी मजदूर हमारे यहाँ आए हुए हैं कोरोना के लेकर के हमारे बिहार में। तो उस सबको देखते हुए हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी गरीब कल्याण योजना चलाएं, जिससे हमारे गरीब परिवारों को रोजगार मिलेगा। और हमारा, हम लोगों की भी अपेक्षा है कि जो हमारे यहाँ पचास लाख जो विभिन्न राज्यों में काम कर रहे हमारे प्रवासी मजदूर, प्रवासी भाइयों जो आए हुए हैं, तो सभी को काम हम लोग उसके लिए तत्पर हैं, कैसे उन लोगों को हम काम कराएं और आने वाला समय में उन लोगों को बिहार से बाहर जाने की आवश्यकता न पड़े। उस पैटर्न पर हम लोग काम कर रहे हैं। हमारे वहाँ माननीय प्रधानमंत्री जी का सपना है कि एक एक हर स्टेट को हम आत्मनिर्भर बना दें, ताकि आने वाला समय में ऐसा नहीं हो कि बिहार के लोग जो है दूसरे दूसरे स्टेट में काम करने जाते हैं, जाएंगे, लेकिन हमारा बिहार भी विकसित रहेगा और उस तरह के रहेगा कि यहाँ ही भी काम मिलने के लिए सारा चीज़ है कि यहाँ भी हमारे जो प्रवासी मजदूर, प्रवासी भाइयों आए हुए हैं, सबको काम यहाँ मिल जाएगा। उसी क्रम में हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी भी बहुत सारा काम कर रहे हैं। तो हम लोग का सपना है, एनडीए की सरकार, हम लोग एकजुट हैं और सपना है कि हमारे जो भी प्रवासी भाई बंधु जो आए हुए हैं, माताएं बहनों, सभी को यहाँ काम मिले और सुखी से रहें और खुश रहें और आने वाला समय बिहार के लिए बहुत अच्छा होने वाला है।
राजन जी, काम की आपने बात की, आपके विपक्ष के नेता कहते हैं कि कहां से नीतीश कुमार चिराग लाएंगे, जिनका चिराग लाएंगे रगड़ेंगे और रोजगार मिल जाएगा।
देखिए, हमारे तेजस्वी जी की बात जहाँ तक रही तो लालू जी और तेजस्वी जी क्या बोलेंगे, जिनका पंद्रह साल उनको मौका मिला बिहार चलाने का, और जंगल राज और गुंडा राज जिस तरह से कायम था बिहार में, आप लोग भी देखे हुए होंगे। और आज का बिहार और तब का बिहार दोनों में क्या अंतर था। आज आप कहीं भी किसी भी जिला में चले जाइए, मुख्यालय से वहाँ जाने में चार घंटा के अंदर आप पहुँच जाइएगा, चार से पाँच घंटा में। और पहले हमको नहीं लगता था कि बहुत सारा जिला था जहाँ के बारह बारह चौदह चौदह घंटा लगता था। तो आज उठा के आप देखिए रोड, बिजली, आप उठा के देखिए कभी भी गांव में भी हमारा आज के डेट में बाईस घंटा से कम बिजली नहीं रह रही है। तो हम लोग विकास के प्रति तत्पर हैं, कटिबद्ध हैं और उसी पर हम लोग काम कर रहे हैं। आज हर किसानों को मात्र पचहत्तर पैसे प्रति यूनिट बिजली हम लोग देने जा रहे हैं और सब के खेत तक हम लोग जो है से बिजली पहुंचा रहे हैं। क्या लालू जी के समय में था ऐसा? लालू जी का समय में तो यही था कि 24 घंटा में 4 घंटा बिजली भी रहना मुश्किल हो जाता था। Patna शहर में भी 10 से 12 घंटा रहता था, इसके अलावा नहीं रहता था। और जिला टाउन में तो बिजली आती थी और एक आध दो घंटा रही और उसके बाद दिखला के चली गई। उस बिहार और आज का बिहार, सबका साथ सबका विकास, हम लोग सबको लेके चल रहे हैं।
राजन जी, आज के बिहार में भी तो Patna डूब रहा है। कल तेजस्वी यादव सड़कों पर थे, आहा पैंट मोड़ करके आपके ऊपर बहुत आरोप लगाए हैं कि Patna फिर डूबेगा। आप विकास की बात कर रहे हैं बिहार में, राजेंद्र नगर कंकड़बाग कल भी डूब गया, आज भी डूबा है।
देखिए, हमारे यहाँ जहाँ तक बात रही, इस पर काम हो रही है। थोड़ा सा कोरोना के लेकर के हमारे यहाँ कोविड नाइन्टीन के चलते थोड़ा सा काम में थोड़ा हुआ है विलम्ब, इसलिए कि सारा चीज़ लॉकडाउन था तो उसमें थोड़ा सा अवरुद्ध हुआ है। लेकिन माननीय मुख्यमंत्री जी, हमारे माननीय उप मुख्यमंत्री जी, हमारे सभी नेता जो जा रहे हैं और जाके उसका, उसको देखे हैं कंकड़बाग का स्थिति है, उसके अनुरूप हम लोग काम कर रहे हैं। आने वाला एक सप्ताह के अंदर हम लोग उसको रिकवर करके उसके हिसाब से सारा चीज़ करेंगे। और बहुत कहीं कहीं नॉमिनल जगह पर एक आध जगह दो जगह पानी लगा हुआ है, ऐसा नहीं है कि कंकड़बाग डूबा हुआ है, एक आध जगह नॉमिनल जगह पर उसी को दिखलाए हमारे तेजस्वी जी, इनको तो अपना चीज़ दिखता नहीं है और दूसरे को जो है से, तो एक दो जगह था, वो भी पदाधिकारियों की कुछ लापरवाही के चलते हुआ था। तो वो भी चीज़ जो है से हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी, माननीय उप मुख्यमंत्री जी, सभी हमारे बहुत सारे लोग, अ, वहाँ गए, जा कर के देखे हैं, पदाधिकारियों को फटकार लगाए हैं और बहुत जल्दी इसका निराकरण निकल जाएगा और हमारा Patna इस बार डूबने वाला नहीं है।
नहीं डूबेगा इस बार। बहुत बहुत शुक्रिया राजन जी। तो साफ तौर पर ये हमारे साथ Rajan Singh थे। लगातार इस वक्त का जो माहौल है वो फिर से एक बार चुनावी वर्ष है। नीतीश कुमार कह रहे हैं कि पंद्रह साल में जो हमने काम किया है उसका हिसाब जो है इस साल जनता उन्हें जरूर देगी, लेकिन जो Patna की असली तस्वीर इस वक्त मानसून के मौसम में निकल कर के आ रही है, सरकार के ऊपर एक बार विपक्ष के लिए एक बड़ा जो है चुनौती बनकर सामने नीतीश कुमार के सामने आ रहा है। अब देखना होगा कि जिस तरह से सभी नेता और मंत्री कह रहे हैं कि इस बार Patna नहीं डूबेगा, क्या लगता है कि इस बार Patna फिर से पुरानी तस्वीर हमारे सामने पेश नहीं होगी। अपने सहयोगी राजेश के साथ मैं Debashish Kumar, the HD news, Patna.